देखिए अक्षे तृतिया पर ग्रहों का विशेश संयोग बन जाता है सूर्य जो की जोतिश का प्रान है वो अपनी सबसे मजबूत राशी में होता है सूर्य होते हैं मेश में और चंद्रमा अपनी सबसे मजबूत स्थिती में होते हैं चंद्रमा होते हैं वरिश में, तो सूर्य और चंद्रमा की विशेश इस्थिती अक्षे तृतिया पर बन जाती है, जो इस पर्व को, इस त्योहार को बहुत महत्वपूर बना देती है, इसलिए ऐसा माना जाता है कि जो कार अक्षे तृतिया को किया जाए, वो अक्षे अक्षय मने जिसका कभी च्छय नहों जिसका कभी नाश नहों तो जो काम आप अक्षय तर्तिया पर करते हैं अच्छा काम करते हैं तो उसका अच्छा फल आपको लंबे समय तक मिलता है और अगर गलत काम करते हैं तो उसका गलत फल भी आपको लंबे समय तक मिलता रहता है इसलिए इस दिन अक्षे तरतिया के दिन सोना खरीदने की और दान करने की परंपरा पाई जाती है लोग सोना खरीदते भी हैं और निर्धनों को सोने का, चादी का, तमाम वस्तूमों का दान भी करते हैं ऐसा मानते हैं कि अगर अक्षे तरतिया के दिन आप सोना खरीदते हैं तो घर की जो संपनता है घर की जो सम्रिद्धी है वो अक्षे हो जाती है उसका कभी नाश नहीं होता और अगर आप सोना खरीद करके अक्षे तरतिया को लाते हैं तो घर में सोने के और धन के भंडार भरे रहते हैं यानि जो काम जैसा पहले भी कहा कि जो काम आप अक्षे तरतिया को करेंगे ऐसा माना जाता है कि वो काम आप लगातार करेंगे और उस काम का जो प्रभाव है वो भी आपको लगातार मिलता रहेगा तो अगर आप अक्षे तृतिया पर सोना लाते हैं तो इसका मतलब है कि आप निरंतर सोना खरीदेंगे निरंतर आपके पास पैसा आता रहेगा और आपके घर में जो भंडार हैं धन के हैं समपत्ती के हैं समपनता के हैं वो निश्चित रूप से भड़े रहेगे अब ये जानते हैं कि आखिर सोना जोतिश में कितना जादा महत्पून है कितना जादा इंपोर्टेंट है देखिए सोना पृत्वी पर पाई जाने वाली मुल्यवान धातुओं में से एक है पृत्वी पर बहुत सारी मुल्यवान धातुओं पाई जाती हैं सोना है चांदी है तांबा है चीक है ना उसमें से सोना काफी मुल्यवान माना जाता है और सोना ये बताता है कि आप कितने सम्रिद्ध हैं आप कितने प्रॉस्पेरस हैं और आप कितने संपन्न हैं ये बात सोना बताता है इसलिए आप देखिए कि लोग सोना पहन करके फ्लॉंट करते हैं सोना पहन करके ये दिखाव करते हैं कि मैं बहुत पैसे वाला हूं मेरे पास financial condition बहुत अच्छी है तो सोना पहन करके लोग flaunt भी करते हैं क्योंकि सोने का मतलब होता है कि अगर आप ज़्यादा सोना पहनते हैं तो इसका मतलब है कि आपके पास काफी पैसा है काफी संपत्ति है काफी धन है जोतिश में इसको तमाम ग्रहों से जोडते हैं लेकिन मुख्य रूप से अपने रंग की वज़ा से और अपने गुणों की वज़ा से सोने का संबंद होता है ब्रिहस्पती के साथ जुपिटर जिसको देव गुरु कहते हैं वो सोने का मुख्य ग्रह है यानि सोने के साथ जिस ग्रह का संबंध होता है उसका नाम है ब्रिहस्पती सोने से उर्जा भी पैदा होती है और सोने से गर्मी भी पैदा होती है सोना एक गर्म धातू है जैसे चांदी एक शीतल धातू है मन को शीतल करती है वैसे सोना जो है ये उग्र धातू है एक ग्रेसिव धातू है और ये शरीर में उर्जा और गर्मी दोनों पैदा करती है सोना विश के प्रभाव को भी नश्ट कर देता है सोने के पात्र में पहले लोग शराब पीते थे खाना खाते थे राजे महराजे क्योंकि वो मानते थे कि सोने के पात्र में खाना खाने से जो खाने की negativity है जो विश का प्रभाव है ये कम हो जाएगा और वाकई में सोना जो होता है वो विश के प्रभाव को निश्चित रूप से नश्ट कर देता है शरीर में जब टॉक्सिंस जदा हो जाते हैं शरीर में जब विश जमा हो जाता है तो कहा जाता है कि एक गिलास पानी में सोने का सिक्का डाल करके राद भर रख दो और सुबह उठ करके वो पानी पियो तो निश्चित रूप से जो शरीर में विश्जमा हो गया है वो बाहर निकल जाएगा सोना अगर आपको फाइदा करें ऐसा नहीं है कि सोना सबको फाइदा करता है सोना किसको फायदा नहीं करेगा, किसको करेगा, ये भी एक बड़ा महत्वपूर मामला है, लेकिन अगर सोना आपको फायदा पहुँचा है, सोना आपको लाप पहुँचा है, तो व्यक्ति सम्रिद्ध हो जाता है, व्यक्ति की संपन्नता बढ़ जाती है, लेकिन अगर सोना नुकसान करे तो दुरघटनाएं करा डालता है बेवज़ा कि दुरघटनाएं जीवन में होनी शुरू हो जाती है क्योंकि सुना एक गर्म धातु है और अगर ये नुकसान करेगा तो शरीर में दाने निकलने लगेंगे आपका गुसा बढ़ेगा आपको चोड़ चपेट लगेगी इस तरह की समस्याएं भी जीवन में बन सकती है